प्रजबुशन सिंग के टिकट को लेकर अस्वंजस कि स्थिति बनी वी है राजनितिक इलाके में टिकट कटने की चर्चा चरम पर है जिससे ब्रजबुशन सिंग के राजनितिक सफर खत्रे में दिख रहा है इस लोगसवा सिट को लेकर कई नाम चर्चा में आ गए हैं इनमें अवद ओजा का नाम काफी चर्चा में हैं हलाकि अवद ओजा अपने एक बयान में ब्रजबुशन सिंग को गोंडा का राजा तक बता चुके हैं इसके लाब रेजबुशन सिंग के बेटे पतनी तथा दो अन्य विधायकों के नाम को लेकर भी चड़चाओं का बाजार गर्म है। बीजेपी की पहले लिस्ट में अवद छेतर के अधिकतर सीटों पर परत्याशे के नामों का एलान होने के बाद कि सरगन सीट पर परत्याशे के नाम की घोशना ना होना इस पर लोगसवा सीट पर राजनितिक महोल दिखाता है। लोग इसे अब रैसलर प्रोटेस्ट और ब्रैजबोशन सिंग पर लगे आरोपोक से जोड़ कर टिकट कटने की चड़चा कर रहे हैं। इसके साथ ही पिछले हफ़ते अबद ओजा की डिप्टी सियम केशब परसाद मोर्या और पूर्ब डिप्टी सियम दिनेश सर्वा से मुलाकात के बाद ओजा सर से यहां चुनाव लड़ने की चड़चा तेज हुई। पर्क में होने के सवाल पर उन्होंने बात सीरे से खारिच कर दी के सरगंज लोगसवा सीट से ब्रेजबोशन स्रण सिंग एक बार फिड़ सपा के टिकट पर तो दो बार बीजेपी के टिकट से सांसत बन चुके हैं। पर उनके परिवार के लावा भी किसी अन्य नाम के परतियाशों का एलान होता है तो क्या उसको भाजपा के तमाम समर्थकों का यानि ब्रेजबोशन के समर्थकों का साथ मिल पाएगा या नहीं। इस बीज अवद ओजा के एक ऐसी वीडियो वारल हो रही है जिसमें ब्रेजबोशन की खुल कर तारीफ कर रही हैं। बता रहे हैं कि कैसे वहाँ पर उनका अच्छा खासा दबदबा है वहाँ की जनता उनको कितना बांती है वह फिटनिस में कितने आगे हैं तो यह सारी तारीफ वे करते नजर आए थे बनिरेशनल के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।